जहें दोस्तों अगर आप एक YouTuber हैं आप एक Vlogger हैं तो ये वीडियो seriously आपके लिए बहुत ही important होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं GoPro Company के बहुत ही amazing camera के वारे में जिसका नाम है GoPro Hero 9 जियां दोस्तों ये जो camera है ये latest camera है GoPro की तरब से और इस वीडियो में हम इसके सारे जो amazing features हैं उनके वारे में जानने वाले हैं और इसी के साथ इंडिया के अंदर इसकी pricing क्या रहने वाली है जो भी pricing है उसके वारे में इस वीडियो में जानेंगे तो चलिए friends स्टार्ट करते हैं और जानते हैं तो दोस्तों यहां पर सबसे पहले जो इसका feature है वह बहुत ही कमाल का feature है वह है इसकी जो touch screen है जिया दोस्तों वह तो दोस्तों इस camera के अंदर आपको दो touch screen देखने मिल जाती है एक आपको front में और एक आपको back में जिया दोस्तों यह काफी ज़्यादा important चीज होती है कि यहां पर आपको एक red LED light sensor मिल जाता है जो आपकी जब recording करते हैं उस time पर blink करता है जिसकी help से आप यह जान पाते हैं कि recording है वो on है कि नहीं इसी के साथ friends आपर इसका जो lens है वो removable है यानि कि उस lens को आप easily निखाल सकते हैं उसको वहां से आप remove कर सकते हैं और reattach कर सकते हैं तक में recording कर सकते हैं दोस्तों इसी के साथ इसके अंदर बैटरी आती है वो आती है 1720 mAh कि जिए हैं दोस्तों 1720 mAh की बैटरी इसके अंदर कहीं न कहीं आपको दी जाती है जिसकी help से जो gopro कहता है उसके मुताबिक full HD settings में आप 1 गंटा 40 मिनट तक कहीं न कहीं इसके अंदर recording कर सकते हैं दोस्तों यहीं पर बात की जाए इसके जो वीडियो recording settings है उनमें आपको बताना चाहूंगा कि इस camera के अंदर आप slow motion में record कर सकते हैं आप इसमें time-lapse के अंदर recording कर सकते हैं time-lapse में आप इसमें कह सकते हैं night में time-lapse का use आप इसमें full HD settings में easily कर सकते हैं और वहीं पर बात की जाए कि अगर आप कहीं travel कर रहे हैं तो यहां पर यह एक बहुत ही smooth कह सकते हैं यहारी stability provide कराता है जब आप किसी भी वीडियो को इस camera के through record करते हैं दोस्तों इसी के साथ अगर हम बात करें इसके water test की तो इसके जो कह सकते हैं gopro company है वहाँ पर इन्हों ने कहा है कि इस camera को आप 33 feet तक कह सकते हैं गहराई के अंदर इसको पानी में आप easily use कर सकते हैं इसको वहाँ पर रिकॉर्ड कर सकते हैं तो दोस्तों अगर एक line में इस camera को समझा जाए तो आप इसे समझ सकते हैं कि आप अपने एक webcam के लिए meetings के लिए classes के लिए easily इसको यूज कर सकते हैं इसी के साथ friends सकते हैं इसकी बात की जाए pricing की तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि फिलाल में इसका जो pricing है वो लगबग 34 से 35,000 रुपई के आसपास Amazon पर देखने मिल रहा है तो दोस्तों इ उमीद करूँगा कि आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगेगी और हमारे इस YouTube चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें